News 18 इंडिया इस हमले के पीछे इरान समर्थित विद्रोही संगटन मिलिशिया का हाथ है ये मिलिशिया सीरिया, इराक, लेबनान और लीबिया में सक्री है इससे पहले भी इराक में अमारी की एर बेस पर हमला हुआ था लेकिन उसमें कोई हतात नहीं हुआ था इस हमले के बाद राशुपती जो बाइडन ने हमलावरों को बदला लेने की धमकी दिये तो ये सबसे बड़ी जोनकारी आपको दे रहे थे जहां पर जॉर्डन में सीरियाई सीमा के पास इस्तित एक अमेरिकी मिलिटरी बेस पर किस तरीके से आतकवादी हमला हुआ है तस्वीरे भी हमने आपको दिखाई देखे तीन तस्वीरे आपको दिखा रहे जॉर्डन में यूएस मिलिटरी बेस पर हमला हुआ और ये जो इलाका हम आपको बीच की तस्वीर में दिखा रहे है दरसल यही वो इलाका है जिस पर हमला हुआ है और साफ तोर पर जो बाइडन की तरह से कहा गया है कि देखें हमारे तीन सैनिकों की मौत हुई है इसका बदला लिया जाएगा बताये जा रहा है कि यूएस मिलेटरी सेंट्रल कमांड ने हमले के पुष्टी करते हुए बताया कि हमला शनीवार रात को हुआ जिसमें तीन अमारी की सैनिकों की मौत हुई है और साथी पच्चस लोग खायल को हैं लेके घनी आबादी वाला यह इलाका और गाजा में पुद्रोही संगटन मिलीशिया का हाथ है और यह मिलीशिया सीरिया, एराक, लेबनान और लीबिया में फिलाल सक्रिया है इससे पहले भी बात करें तो एराक में आमारी की एर बेस पर हमला हुआ था हलाके अच्छी बात यह थी कि उस वक्त कोई हताहत नहीं हुआ था लेक पे परिधान मंतरी नरे द्रमोदी सुबह ग्यार बजे परीक्षा पे चर्चा कारकरम कीता है देश भर के विद्यात्कियों को बोर्ड परेक्षा के गुर सखाएंगे इस दौरान परिधान मंतरी नसल चात्रों के सवालों के जबाब देंगे बलकि उन्हें तना मुक्त र झाल झाल